Welcome to the studio traders. Birlasoft को आज के दिन हमने ट्रेड किया था एंड मॉर्निंग में इस स्टॉक अपने प्राइवेट ग्रुप में शेयर कर दिया था। इसके लेवल्स, बाइंग साइड की तरफ ट्रेड करना है और कहाँ से ट्रेड करना था, ये सारी चीज़ें वहाँ पर हमने अपडेट कर दी थी और इसके अलावा भी कई सारे स्टॉक्स वहाँ पर हमने शेयर किए थे। आज के स्टॉक के अंदर ट्रेड लेने के लिए हमने CHOCH मतलब change of character price action के अंदर एक काफ़ी फेमस टेक्निक है, उसका यूज़ किया था। तो उसके ऊपर एक डिस्कशन हम आपसे करेंगे। देखिए स्विंग्स बनते हैं और प्राइस ने देखिए इस वाले स्विंग के ऊपर जाकर के सस्टेनेबिलिटी दिखा है, तब हमने यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया था और यही लेवल भी हमने आपको मार्क करके दिया हुआ था। सो, ये चीज़ हो गई। बाकी वाइकॉफ कुछ लॉजिकल नंबर्स होते हैं, लॉजिकल नंबर्स आप बोल सकते हो या एक्यूमुलेशन हो गया, इफेक्ट मार्कअप हो गया, ये भी सारी चीज़ें होती हैं कि जिसका यूज़ हम लोग कर सकते हैं। फिलहाल वाइकॉफ के ऊपर का तो जो लॉजिकल पैटर्न्स के ऊपर हम लोग बाद में डिस्कशन करेंगे। वन आवर के टाइम फ्रेम पर यहाँ पर जाते हैं। देखिए प्राइस ने कल डाउन साइड के कुछ मोमेंटम दिखाए थे और यहाँ पर जब आप काउंट करोगे तो चार कैंडल्स कल बनी थी ब्लैक कलर की वॉल्यूम ब्रेकआउट के साथ में, मतलब कि प्राइस ने वापस सपोर्ट फॉर्म कर दिया था और आज प्राइस ने उसी रेजिस्टेंस को अप साइड की तरफ तोड़ा था। यहाँ तक देखिए जहाँ हमने अपने टारगेट्स बुक किए हैं। सबसे पहले एक काम करते हैं, हम लोग ट्रेड बुक ओपन कर लेते हैं। सो ट्रेड बुक अपने प्रॉफिट्स क्वांटिटीज़ वगैरह देखते हैं। सो ओके, पोजीशन बुक में चलते हैं। पोजीशन बुक में आप देख सकते हो nine thousand six hundred and eighty rupees का प्रॉफिट हमने बुक किया। हालांकि जो टारगेट था हमारा मिला नहीं, इसको हम रिफ्रेश कर लेते हैं पेज को। Perfect, nine thousand six hundred and eighty rupees का प्रॉफिट है। मोमेंटम सॉफ्ट नहीं बोलेंगे, जैसा कि हमको एक दिन पहले ट्रेड करने को मिला था। ऑर्डर बुक में आप देख सकते हो टोटल जो हमने क्वांटिटीज़ मारी थी two thousand and two hundred quantities हमने यहाँ पर के साथ अपना जो ट्रेड है वो एग्जीक्यूट किया था, लगभग बाईस सौ क्वांटिटीज़ के साथ में। इसको भी रिफ्रेश कर लेते हैं। परफेक्ट। सो ट्रेड जो हमने मारा था two eight zero point one zero का हमारी एंट्री थी, two seven eight point seven zero का Stop-Loss और two eight four point five zero का हमारा जितना टारगेट था वो सारा का सारा टारगेट तो नहीं बोलेंगे, वहाँ से प्राइस हमारा रिटर्न हो गया था। सो, काफ़ी टाइम भी हो चुका था जिस वजह से वहाँ फिर हमने एग्जिट ही कर दिया, वो तुरंत ही हमने एग्जिट कर दिया था और वही हमारा आज का हाई भी बना। सो, अभी उसको देखते हैं कि क्यों वहाँ से हम निकले और क्यों प्राइस उसके ऊपर फिर गया नहीं। ओके, सो पूरी तरह से स्टेट को समझेंगे और चेंज ऑफ कैरेक्टर जो एक चीज़ हम आपको आज के दिन बताएंगे ना, आप उसको किसी भी स्टॉक में लगा लो ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए, ऐसा नहीं कहीं पर भी, लेकिन हाँ जो प्राइस एक्शन आज के दिन हम आपको बताएंगे ना उस प्राइस एक्शन को फाइंड करना होगा और जहाँ पर भी दिख रहा है कि वही प्राइस एक्शन आपका बन रहा है, आप ट्रेड मार दो, बहुत ज़्यादा हद तक चांस रहेगा कि आपका ट्रेड वो आपके फेवर में ही जाएगा। इसके अलावा जैसा भी हमने बताया एक्यूमुलेशंस के या फिर वॉल्यूम मार्कअप, वॉल्यूम ब्रेकडाउन और जो काफ़ी सारे पैटर्न्स होते हैं इसके ऊपर भी डिस्कशन हम चाहें तो अभी कर सकते हैं, या फिर वाइकॉफ के ऊपर डिस्कशन आज नहीं करते हैं, आज सिर्फ आप सिर्फ चेंज ऑफ कैरेक्टर के ऊपर ही डिस्कशन करेंगे। तो वीडियो अगर अच्छा लगता है, कुछ सीखते हो आप इससे, तो इसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा। Thanks. सबसे पहले तो एक चीज़ ये समझ लीजिए कि जब हम प्राइस एक्शन में रीडिंग करने के लिए उतरते हैं तो दो तरीके होते हैं हमारे पास। एक तो हम या तो कैंडल से रीड करें, जैसे कि आपको मालूम होगा ये कैंडल कौन सी है, ड्रैगन फ्लाई डोजी।
या इसी तरह के हैमर हो गए, शूटिंग स्टार हो गया, इन्वर्टेड हैमर हो गया। जस्ट फॉर एग्जांपल हमने यहाँ पर ये कैंडल फॉर्म कर दी। तो एक तो रीडिंग हम कर लेते हैं कि हमें कैंडल्स फॉर्म कर दी, और दूसरा तरीका होता है प्राइस जो पैटर्न फॉर्म करता है। जैसे कि आपने सुना होगा फ्लैग पैटर्न हो गया, कप एंड हैंडल हो गया, सिमेट्रिकल ट्रायंगल हो गया, असेंडिंग ट्रायंगल हो गया, है ना, इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर हो गया, ट्रिपल टॉप, डबल टॉप, ये सारे पैटर्न्स बनते हैं। एक्चुअली जब हम पैटर्न्स को रीड करते हैं तो उसमें कैंडल्स का कोई यूज़ नहीं होता। वैसे ही स्मार्ट मनी कॉन्सेप्ट के अंदर जो ये वाला मेथड है, एंट्री करने का मेथड है, इसको बोलते हैं bullish C H O C H entry models होते हैं। Actually C H O C H का मीनिंग होता है चेंज ऑफ कैरेक्टर्स। कुल मिलाकर के a bullish C H O C H यानी कि change of character indicates a simple possible trend change. एक पॉसिबल ट्रेंड चेंज की इंफॉर्मेशन ये हमको देता है, या यूँ कहें कि इंडिकेट करता है। जैसे कि आप इसको ऐसे समझिए कि प्राइस ने एक लो लगाया, जैसे कि आप इसको ऐसे समझिए कि प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिरा और इसने यहाँ पर एक की लो लगा दी, यानी कि ये एक हमारा सपोर्ट एरिया हो गया और प्राइस ने यहाँ पर एक लो लगा दिया। अब इसी सपोर्ट को प्राइस ने नीचे की तरफ ब्रेक कर दिया यहाँ पर, है ना, और यहाँ से ये फिर हमारा अपसाइड की तरफ चला गया। अगेन जब प्राइस हमारा वापस से इसी जोन पर आता है, क्योंकि ये सपोर्ट एरिया था, यहाँ पर प्राइस ने ब्रेकआउट किया, अगेन यहीं से सपोर्ट लेकर के अपसाइड की तरफ चला गया। मतलब देख रहे हैं ना, गिरते समय प्राइस ने यहाँ पर सपोर्ट बनाया और अप साइड में जाते समय यहाँ पर एक रेजिस्टेंस बना दिया, रेजिस्टेंस ब्रेक किया, अप साइड की तरफ चला गया। और फिर से देखिए प्राइस ने यहाँ से अप साइड की तरफ जाते हुए, और फिर से देखिए यहाँ पर प्राइस हमारा गिरा और सेम लेवल से यहाँ पर एक एंट्री आपको मिल रही है। और यही पूरा का पूरा जो एरिया बनता है ना, ये एंट्री का डिमांड जोन होता है। या यूँ कहें कि यहाँ पर जो चेंजिंग कैरेक्टर आपको दिख रहे थे, चेंज ऑफ कैरेक्टर, आपने इस चेंज ऑफ कैरेक्टर का यूज़ किया आगे ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए। ये पूरा मॉडल समझ में आ रहा है। देखिए यहाँ पर हुआ क्या, प्राइस ने अपना ये एक सपोर्ट एरिया बना दिया, है ना। अब इस सपोर्ट को ब्रेक करके नीचे की तरफ गिर गया। ये हुआ क्या है, तो ये पूरा का पूरा हमारा सपोर्ट एरिया ही। अब फिर से प्राइस ने क्या किया, यहाँ से अप साइड का मोमेंटम हमें दिखा दिया। एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा, सपोर्ट ब्रेक होने के बाद में एक रेजिस्टेंस बन जाता है और रेजिस्टेंस ब्रेक हो जाने के बाद में एक सपोर्ट बनता है, यानी कि support become resistance, resistance become support. यहाँ पर प्राइस ने इस वाले सपोर्ट को ब्रेक कर दिया था नीचे की तरफ, यहाँ पर भी ब्रेक किया। प्राइस ने क्या किया, एक डाउनफॉल हमें दिखाया और फिर से ये अप साइड की तरफ चला गया। अगेन जब ये नीचे की तरफ गिरा है, ये वाला जो हमारा सपोर्ट का एरिया बनता है ना, ये वाला एरिया, यही मेरा एंट्री का पॉइंट बनेगा। मतलब कि ये आपका सपोर्टिव एरिया बन जाएगा। अगर हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है और प्राइस हमारा इस वाले लेवल पर है, तो यहाँ से हम गिरती हुई मार्केट में बाइंग कर सकते हैं। और जो हमारा Stop-Loss होगा ना, हम इस वक्त क्रिएट किए हुए अपने स्विंग्स को अपना Stop-Loss बनाते हैं। मतलब प्राइस ने जो स्विंग लगाया हो, हमेशा आइडियल कंडीशन ही नहीं बनेगी। जैसे कि प्राइस हमेशा यहाँ पर गिर के ऐसे <laughs> सीधे यहाँ से ऊपर नहीं चला जाएगा, हो सकता है वो नीचे तक आए और फिर यहाँ से एक मोमेंटम बना के अपसाइड की तरफ जाए। बट हम इस वाले एरिया को अपने ऑब्जर्वेशन के जोन में रखते हैं। जैसे ही प्राइस इस वाले एरिया पर हरकत दिखाता है, मतलब हो सकता है नीचे की तरफ गिर जाए, और जैसे ही प्राइस यहाँ पर आने के बाद में आपको कंफर्मेशन दिखाता है, आप यहाँ से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करते हो और उस वक्त जो स्विंग लगे होते हैं वही हमारा Stop-Loss होता है। और इसके बाद में जैसा कि आपका टारगेट हो, आपका one is to two, one is to three, one is to four जो बुक करना है वहाँ से बुक कर सकते हो। ये टोटली क्या है, एक एंट्री लेने की जगह हमने बताई है। CHOCH, हम फिर से बोल रहे हैं, चेंज ऑफ कैरेक्टर के अकॉर्डिंग आप ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हो कि प्राइस का पहले हमें सपोर्ट एरिया डिफाइन कर लेना है। ये एक दिन पहले का भी हो सकता है और सेम डे का भी हो सकता है। एक लो बना, एक हाई बना और प्राइस हमारा सीधे नीचे की तरफ गिर गया। अगेन जब ये अप साइड की तरफ जा रहा है तो देखिए यहाँ पर इसने क्या किया, सपोर्ट बनाया, सपोर्ट बनाया और फिर से प्राइस जब वापस हमारा इस वाले सपोर्ट पर आता है तब हम यहाँ से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। इस स्ट्रक्चर को याद रख लीजिएगा। एक एक करके ऐसी ऐसी चीज़ हम आपको बता रहे हैं ना, अगर आप उसको समझने की कोशिश करो तो बहुत कुछ आप यूं ही सीख जाओगे, किसी को कोई फीस देने की ज़रूरत नहीं होगी। फ्री वीडियोज़ में इतना कुछ आप सीख जाओ, जो एक एक स्ट्रक्चर हम आपको बता रहे हैं। ये प्राइस एक्शन है, आप इसका यूज़ कहीं भी कर सकते हो। आप स्टॉक को ट्रेड करने में करो, आप डेरिवेटिव्स को ट्रेड करने में करो, आपको, अ, एम सिक्स में ट्रेड करना है, आप इस सिस्टम को यूज़ एम सिक्स में ट्रेड करने के लिए कर दो, ये कहीं पर भी चलेगा। ज़रूरी नहीं है कि ये स्टॉक में ही चलेगा। अभी जैसे हमने बताया था ना, अभी हम स्टॉक्स को ट्रेड करें, हो सकता है कुछ समय के बाद में हम ऑप्शंस के ऊपर आएँ और काम करें, तो उसमें भी कोई बहुत अलग, हाँ थोड़े बहुत सिस्टम्स हैं जो कि हमें चेंज करने पड़ेंगे, लेकिन प्राइस एक्शंस तो वही रहेंगे, प्राइस एक्शंस चेंज नहीं हो जाएंगे। तो ये वो चीज़ें हैं ना, अगर आप इसकी प्रैक्टिस करो तो आप फ्री वीडियोज़ से बहुत कुछ सीख जाओगे। ओके, अब आगे बढ़ते हैं और आज की ट्रेडिंग में हमने इस मेथड का यूज़ कैसे किया इसको देख लेते हैं। चलिए अब देखिए, प्राइस का कल डाउन साइड का एक मोमेंटम हुआ था, जैसे कि डे टाइम फ्रेम पर हम इसको लेकर के आते हैं सीधे। अब प्राइस ने देखिए क्या किया, एक डाउनफॉल में काफ़ी दिन से ये नीचे की तरफ दिखा रहा है। हमने आपसे कई बार कहा है कि किसी भी स्टॉक को हम यूं ही ट्रेड नहीं कर देते कि बस ब्लैक कैंडल देखी शॉर्ट मार दिया या ग्रीन कैंडल देख ली बाई कर दिया। यहाँ पर हमें एक सही जगह पर चाहिए, जैसे प्रीवियस एक जोन पर चलते हैं। आप देखिए कि बिरला सॉफ्ट ने अप साइड का तो मोमेंटम हमें दिखाया था, बट उसके बाद से प्राइस हमारा सीधे नीचे की तरफ गिर रहा है। अब हमने इसको रास्ते में कहीं ट्रेड नहीं किया, बट इस वाले लेवल को हम कहीं ना कहीं ट्रैक कर रहे हैं कि प्राइस हमारा इस वाले सपोर्ट एरिया तक तो कम से कम चला है। अब माइन्यूट लेवल्स पर जाकर के जब हम डे टाइम फ्रेम को मार्क करेंगे तो इसके जो स्विंग्स हमें नज़र आ रहे हैं वो ये वाले कुछ एक स्विंग्स बन रहे हैं, देख पा रहे हैं ना, ये वाला एरिया या पूरा का पूरा ये जो जोन बना है हमारा, ये इंपॉर्टेंट जोन बन गया है। अब हमें करना क्या होगा कि यहाँ से अपने ट्रेडिंग के सेटअप्स फाइंड करने होंगे। हमें अगर ऐसा लगता है कि प्राइस यहाँ से मेरा अप साइड के मोमेंटम्स दिखाने की कोशिश कर रहा है तो यहाँ से हम अपना ट्रेड मार सकते हैं। अब सेम लेवल हम रहने देते हैं और सीधे चलते हैं फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर। समझ रहे हैं ना, मतलब डे टाइम फ्रेम पर हमने इतना काम किया। बात करते हैं चेंज ऑफ कैरेक्टर के बारे में कि इसका क्या यूज़ होगा इसके अंदर। देखिए इसको सीधे आप इस तरह से समझो, वॉल्यूम्स प्लस प्राइस। वॉल्यूम यहाँ पर जिस वाली कैंडल के अंदर कल आई थी, ये वाली कैंडल है ना, यहाँ पर देखिए क्या हुआ है कि प्राइस ने वहाँ पर एक सपोर्ट ले लिया, जहाँ पर वॉल्यूम आई है, प्राइस ने उसी एक जगह पर जाकर के खूब सपोर्ट लिया। अब इस सपोर्ट के बाद में हुआ क्या, यहाँ पर देखिए इसने अपना एक स्विंग बना दिया उसी जगह पर जहाँ पर कल वॉल्यूम आई थी और इसने सपोर्ट ले लिया। अब प्राइस का एक मोमेंटम डाउन साइड की तरफ हुआ, जैसे अप से ये कहीं यहाँ गिरा, क्लियर। अब इस डाउनफॉल के बाद में आज का आप हाई देख लो, 915 की कैंडल ने जो हाई लगाया और कल का ये हमारा लो था, है ना, याद रखिएगा अभी जो ड्राइंग में हमने आपको बताया। और फिर प्राइस ने क्या किया, हमारा ये वाला लो ब्रेक कर दिया, मतलब जो कल का मेरा सपोर्ट एरिया था उसको इसने ब्रेक कर दिया, इस वाले जोन को डाउन साइड की तरफ। अब अगर इसको गिरना है तो क्या करना होगा, सिंपली आप समझो कि बिरला सॉफ्ट को अगर गिरना है तो क्या करना होगा, 915 का लो ब्रेक कर दे या फिर ये वाला जो स्विंग लगाया इसको ब्रेक कर दे। लेकिन किया क्या है, जैसे ही प्राइस 915 के लो तक आते है, इसके अंदर देखिए कितनी बड़ी एक पिन बार बन गई है वॉल्यूम ब्रेकआउट के साथ। समझ पा रही है क्या इंडिकेट करने की कोशिश कर रहा है। अब हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर जो कैरेक्टर्स हुए थे इसका प्राइस ने ब्रेकआउट किया था। चेंज ऑफ कैरेक्टर के बारे में हमें कब पता चलता है, जब प्राइस अगेन हमारा सेम डायरेक्शन में ना जाकर के अपोजिट डायरेक्शन में ट्रेड करने की कोशिश। तो हमने क्या किया कि जैसे ही प्राइस ने इस वाले स्विंग पर, फिर से देखिए ये इतनी मार्किंग्स हैं, एक काम करते हैं ये मार्किंग रहने देते हैं, इसको हटा देते हैं, बाकी ये जो लाइंस वगैरह इनको भी रिमूव मार देते हैं, ठीक है, इसको भी रिमूव कर देते हैं। चलिए सारी मार्किंग्स को हम हटा देते हैं, डे टाइम फ्रेम की सारी मार्किंग्स हमने हटा दी हैं। अब देखिए प्राइस ने क्या किया, एक हाई लगा देने के बाद में एक लो लगाया और प्रीवियस जो लो था इसका ये वाला एरिया, यहाँ पर जा करके इसने सपोर्ट लिया। ये समझ पा रहे हैं ना, इसने एक सपोर्ट यहाँ पर फॉर्म कर दिया और इस सपोर्ट के बाद से प्राइस हमारा इसके ऊपर ही सस्टेन होने लगा। अभी जैसा हमने बताया कि टू सेवन, अ, टू एट ज़ीरो ये कुछ लेवल्स हमने मार्क करके दिए थे कि प्राइस अगर इसके ऊपर निकल जाता ना तो आप ट्रेड कर देना। तो यहाँ पर आप देख रहे होगे काफ़ी सारी कैंडल्स फॉर्म हुई हैं। हमने इस स्ट्रक्चर के थ्रू यहाँ पर अपने जो कंफर्मेशन लिए ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए, तो हमें जो, अ, कंफर्मेशन मिले वो 280 कुछ 1 पैसे के आसपास मिले, 280.10 के। जैसे ही ये वाली कैंडल मेरी अप साइड की तरफ निकली, यहाँ से हमने अपना ट्रेड मार दिया। और Stop-Loss कौन सा लगाया, ये वाली जो आप ग्रीन कैंडल देख रहे हो। हमने क्या बताया था कि जो स्विंग बन रहा होगा हमारा चेंज ऑफ कैरेक्टर के पास में, जो मेरा स्विंग बन रहा होगा वो मेरा Stop-Loss का एरिया बनता है। हालांकि यहाँ पर प्रीवियस जो मेरा स्विंग बना था हमने इसके नीचे अपना Stop-Loss लगाया, because जो हमारा स्विंग था वो यहाँ पर बन रहा था, जो intraday का हमारा स्विंग था। अब अगर इसके भी नीचे हम Stop-Loss लगाते, हालांकि Safe ये भी रहता बट ये बहुत बड़ा हो जाता, बहुत बड़ा Stop-Loss होता। फिर टारगेट के लिए तो हमें बहुत बड़ा टारगेट चाहिए। ये देख रहे हैं 0.70% का है। हालांकि जो Stop-Loss हमने आज के दिन लगाया था वही हमको बड़ा लग रहा था। हम यहाँ पर कम से कम तीन से साढ़े तीन हज़ार क्वान्टिटी से ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते थे, बट Stop-Loss ज़्यादा आ रहा था। तो हमने किया क्या ना, इस ब्लैक वाली कैंडल के नीचे Stop-Loss ना लगा करके अपनी ये वाली जो पिन बार बनी है इसके नीचे Stop-Loss लगा दिया। किसी भी स्टॉक के अंदर आपको एंट्री करनी है तो आप इन मेथड्स का यूज़ कर सकते हो। समझ में आया? I hope कि काफ़ी सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। प्राइस गिरा है, अप साइड की तरफ गया, ये गिर गया, सपोर्ट है। अब अगर प्राइस को ऊपर की तरफ निकलना है तो इस तरह से करके फिर से प्राइस हमारा नीचे की तरफ चला जाएगा, अपने सपोर्ट को ब्रेक कर देगा। इसके कैरेक्टर्स चेंज नहीं होंगे। लेकिन यहाँ पर किया क्या प्राइस ने, इस वाले सपोर्ट के ऊपर इसने सपोर्ट लिया और अपने रेजिस्टेंसेस को ब्रेकआउट करने लग गया। तो जैसा हम हर बार बोलते हैं कि कोशिश करो थोड़ा थोड़ा समय मार्केट के अंदर देते रहो बिना किसी एक्सपेक्टेशन के साथ में। हालांकि हमें तो ट्रेड एग्जीक्यूट करना है, पैसे ही बनाने के लिए लोग आए ना, लेकिन मार्केट में कुछ समय ऐसे बैठो कि नहीं यार आज हमें पैसा नहीं चाहिए, कुछ समझने की कोशिश करते हैं, कुछ एक चीज़ें ऐसी हैं जिसको कि ऑब्जर्व करने की कोशिश करते हैं, आप देखोगे कि वो ज़्यादा फ़ायदा करती है। ट्रेड एग्जीक्यूट कर लिया, अगर डे में आपने फर्स्ट ट्रेड मारा है, आप यकीन मानो डे का फर्स्ट ट्रेड सभी का प्रॉफिट में जाता है और दूसरा तीसरा ट्रेड ऐसा होता है ना कि जो उसको लॉस में ला करके घसीट के रख देता है। कोशिश करो प्रॉफिट में आ गए, प्रॉफिट्स को सेव करो, बचा लो। फर्स्ट ट्रेड में आपने प्रॉफिट बुक कर लिया, अब सेकंड थर्ड ट्रेड मारने की कोई ज़रूरत नहीं है। बैठो, प्राइस एक्शंस को रीड करो, समझने की कोशिश करो, ज़्यादा से ज़्यादा सीखने की कोशिश करो। आप सीखोगे आप कमाओगे, आप नहीं सीखोगे सोचोगे कि नहीं यार ऐसे काम हो जाएगा, ये है ये है ऐसे काम हो जाएगा, आप नहीं कर पाओगे। आप दो दिन काम करोगे, तीन दिन काम करोगे, फिर लॉस, जहाँ से शुरू करोगे वहीं पर आकर के रुक जाओगे। तो ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करो सीखने की। जो भी प्रॉफिट वगैरह हो रहा है, जो भी लॉस हो रहा है ना, अब चलता रहता है ये सब। ट्रेंडिंग मार्केट हो आपकी या फिर साइडवे मार्केट हो, ये सब चलता रहता है। मेन चीज़ें क्या होती है ना कि किस तरह से आपका जो माइंडसेट बन रहा है वो किस तरह का बन रहा है, क्लियर है? तो उसको बस मजबूत करने की कोशिश करो। वीडियो अगर अच्छा लगा, कुछ क्वालिटी नॉलेज अगर आपको इससे मिली है तो इसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा। चैनल पर अगर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks and we will meet again.